पर दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पर तो जो आज का वीडियो होने वाले वो खास कर उन लोग के लिए खास होने वाला है जिनके पास चार्ज भी राम है और पांसो बाराम भी ग्राफिक कार्ड है और एक मिड रेंज वाला अगर आप इतना system requirement fulfill रखते हो और अच्छे गेम्स खेलना चाहते हो जो की open world हो वीडियो को सुरू से लेकर अन तक देखना और एक बात दोस्तों की जितने भी गेम्स के लिंक है आपको मेरे website में मिल जाएंगा website का link आपको मेरे description box में मिल जाएगा तो भाई देर की इस बा रखता है उसका नाम में Battlefield 4 and Battlefield 4 एक first person shooting video game में जिसे double up किया गया है DEA dice के दवारा and इसे publish किया गया है electronic arts के दवारा आप इस गेम को बोल सेकते हैं कि यह Battlefield 3 का पुरा sequence जो कि 2011 को release किया गया था Battlefield 4 को release किया गया था October 2013 को and well guys यह सभी platform के लिए उपलब दे PlayStation 4 Xbox and आपकी PC के लिए missions complete करने रहता है and basically इस गेम का मेर को सब सहच बात यह लगता है कि पूरा open world game आपको पूरा open world viewing angle मिलता है and अलग-अलग city में आप यहां पर अपना missions को complete करते हो तो basically इसका जो graphics quality बहुत ही awesome है and यह पूरा missions यह पूरा camping type का game है साथी साथी मल्टी प्लेयर भी है दोस्तो तो अगर इस game को अगर आपको install करना है तो आप मेरे website पे जा सकते हैं वहां से install कर सकते हैं बात करें सिस्टम requirement की तो भाई इसका जो system requirement है वह आपके 4GB RAM में आराम से चल जाएगा ग्राफिक कार्स की बात करें तुमनें 512 भी नीड है and दुस्तों space की बात करें तो आपके पास 15GB का space खाली होना चाहिए आपके PCA laptop है तो भाई इतना system requirement है इस game को आप smoothly खेल सकते हो एंड गेम का पूरा experience ले सकते हैं बढ़ते हैं हमारे second game के उपर तो किस हमारा जो second game निकल किया था उसका नाम है Far Cry 3 फार क्राइट 3 जो है दुस्तों वह एक first version shooting वीडियो गया है जिससे develop and publish किया गये यूविशॉफ के द्वारा एंड उसका नाम जैसन रहता है और वह रूक आइलेंड जाता है अपने फिरंशार विकेशन मनाने और उसके भाई जो rally रहता है उसको pilot license मिलने एक खुशी में वो party मनाते रहता है तो होता क्या है दोस्तों कि वो party मनाते मनाते skydiving करता है and skydiving के साथ वो एक island में उतरते जहां वास नाम का एक बंदा रहता है जो जब यह land करते हैं उस island में तो सब इधर इधर हो जाते हैं दोस्तों and then after वास जेसन के और कुछ उसके friends को पकड़ लेता है and जैसे तैसे वास के कबजे से छोड़ा के जैसे तैसे वहां से निकलता है and then after यहां पर main story स्टार्ट होता है यहां पर आप Jason VASC के जो भी base रहते हैं अब वास को माना रहता है तो इस हिसाब से जैसन one by one वास के जीतने भी base रहते हैं उन सभी को खत्म करता है जैसे लाशने वास को मार देता है तो basically एक storyline mission game है दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिलता है तो बिसिकली दूस्तों जो फारक रही का जो मिनिमम सिस्टम रिक्वार्मेंट है जिसमें कि आप इस गेम को स्मूदली खेल सकते हो वह यहां पर रिविल कर देना चाहता हूं राम की बात करें तो मिनिमम आपके पास 10 GB के असपा स्पेस खाली होना चाहिए पीस या लापटॉप पर तो अगर आपको इस गेम को भी अगर अपको स्टॉल करना तो कूट भान के मेरे वेब साइट पर जाए वहां से आपको इस गेम को स्टॉल कर सेकते तो वैल गाईस यहां पर मैं थोड़ा एक्स्प्लेइन कर देना चाहता हूं वास्टॉप जो हमारा गेम है वह एक आक्शिन एडवेंचर एंड साथी साथ ओपन वर्ल्ड वीडियो गेम है जिसे टेवलप और पब्लिश किया गया यूवी सॉफ्ट के द्वारा और बेसिकली इस गेम में आपको बिसिकली फिला हैकिंग स्किल आपको यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर आपको मिशन कंप्लीट करने रहता है एंड जो हमारा गेम का जो मैप हो सिकागो शहर में बेस है जहां कि पब्लिक जितने भी पब्लिक है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है मतलब एक से कनेक्टेड है तो बेसिकली उस ओयस का नाम सिटी ओयस रहता है तो सिकागो शहर के एक प्राइवेट कंपनी उससे डेवलप कर से सभी चीज कंट्रोल होती है कि कौन आदमी कहां पर है और पूरे CCTV क्यामरा असपने पूरा सिटी इस ओयस से कंट्रोल होता है और बेसिकली अध्य हमारा इस प्रोटेगनि़ेश रहता है उस एडाम प्रियस रहता है वह हाइव इसके लिए ग्रेड हैट विल्त हैकर रहता है कि शहर के किसी भी अलग्राइब जिवाइब को हैकर सकते है तो बैसिकली अभ यहाँ पर जो आपका मिशन स्टार्ट होता है Cayetan दॉस Queens व पूरा open world view मिलता है और दुस्तों गेम का ग्राफिक से उसका क्या कहना मतलब कुरता भाड के में नाचू ऐसा गेम का ग्राफिक से आप इधर विदर city को explore कर सकते हो घूम फिर सकते हो मतलब पूरा यार आपको open world city का यहां पर पूरा experience देखने को मिलने वाला है आप जो minimum system requirement है वह में बता दू राम की बात कर तो minimum 4GB होना चाहिए ग्राफिक काड मीनिमूम आपके पास 500 बाना में नीड एंड दुस्तों प्रोसेसर की बात करें तो यहां पर आपके पास intel code to do का प्रोसेसर होना चाहिए स्पेस की बात कर 25GB के असपास पेस खाली होना चाहिए आपके PC या लैप्टॉप है बिसिकलिए अगर आप इस गेम को भी अगर आपको इंस्टॉल करना तो भाही बोलने का क्या बात है पूत फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ एंड वेबसाइट कर लिंग आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो जल्दी जाके इस गेम को स्टॉल कर लो बढ़ते हैं हमारे फोर्थ गेम के उपर फोर्थ गेम निकल के आता है उसका नाम है जीटीए फाइफ के फैन है तो प्लीज एक लाइक और एक शेर करके जरूर जाना तो यहां पर मैं जीटीए फाइफ के बारे में थड़ा आपको एक्स्प्लेइन कर देना चाता हूँ व इसमें आप सिंगल प्लेयर भी ख्यल सकते हैं और मल्टी प्लेयर मिल सकते हैं यहां पर आपको दोनों जाते हैं प्र sih मेragen एपया जीट मेर कने रहते हैं आपन दैला सबकेत सबसे केल्ञा देख है तो basically ये game आपकी सभी platform के लिए अपलब दे आप इसे PlayStation 3 में खेल सकते हो, 4 में खेल सकते हो, Xbox में खेल सकते हो In fact, अपनी PC में भी खेल सकते हो तो well guys, इस game को जो minimum system requirement है, वो यहाँ पर में reveal कर देना चाहता हूँ RAM की बात करें, तो 4GB होना चाहिए इस game को install करने के लिए, इस बढ़ते हैं हमारे 5th game की उपर, उमारा 5th game निकल के आता है, उसका नामे Max Pan 3 And, अगर आपने Max Pan and Max Pan 2 नहीं खेला है, तो भाई आप पहले उन game को खेलो, तब जाके Max Pan 3 में आओ क्योंकि लिए Storyline समझ में नहीं आएगा, तो गेम खेले कोई फाइदा नहीं, अगर आप एक Storyline लवर एक मिलब, Storyline मिलब, Sequence भाई खेलने में आपको पसंद है, तो भाई Max Pan 1 में Max Pan 2 को खेलना जरू ठीक है तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, Max Pan 3 की, तो अब कुछ लोग बोलोगे, भाई थोड़े ना 4GB वाला game है, भाई तो 2GB में चलेगा तो भाईया, अगर आप Smoothly game को High Graphics में खेलना चाहते हो, तो Max Pan 3 आपके लिए ही पना है, भाईया जी तो यहाँ पर Max Pan 3 आपका एक 3rd परचन शूटिंग वीडियो गया में, जिसे डवलप किया गया हमारे चहीते Rockstar Studio की द्वारा, और इसे पब्लिश्ट भी किया गया graphics quality वो भी काफी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल जाता है, तो बैसिकली इस गेम की system requirement की बात कर लें, तो guys इस गेम करें, minimum system requirement है, वो यहाँ पर में reveal कर देना चाहता हूं, RAM की बात करें, तो minimum 3 GB होना चाहिए, graphic cards की बात करें, तो यहाँ पर आपके 500 बाना भी graphic card होना चाह अगर आपको इस गेम को भी अगर आपको install करना है, चाहिए आप part 1, max pen 1, max pen 2, max pen 3, इन तीनों को अगर आपको खेलना है, तो कूद फान के superman जैसे मेरे website पर जाओ, अपनी गेम को install कर लो, तो well guys, बढ़ते हैं हमारे 6 गेम के उपर, जो मारा 6 गेम निकल के आता है, उसका न तो यहां पर मैं Call of Duty Black Ops 2 के आपर मैं थोड़ा पता देना चाहता हूँ, दोस्तों, Call of Duty Black Ops 2 एक first version shooting वीडियो में, जिससे डेवलप किया गया tryh के दवारा, और इससे publish किया गया activision के दवारा, और यह अल्मूस्ट सभी platform के लिए उपलप दे, Microsoft Windows, PlayStation 3 and आपके Xbox के लिए, इस सिंगल प्लेर, एक मल्टी प्लेर, तो इस गेम में आपको पुरा open world view मिलता है, आप open world का यहां पर experience का लुफ्ट उठा सकते हो, गेम का जो minimum system requirement है, वो यहां पर मैं reveal कर देना चाहता हूँ, RAM की बात कर तो आप इससे 2GB में भी खेल सकते हो, बट आप अगर अच्छा experience लेना चाहिए, RAM की बात कर तो मिल्यों 4GB होना चाहिए, ग्राफिक कार्स की बात कर तो minimum 500 बारा में need है, एंद दुस्तों प्रसेसर की बात कर तो को टुडियो में आप से चल जाएगा, पेस की बात कर तो minimum 12GB के आप सपस पेस खाली होना चाहिए, इस गेम को खेलने के लिए, अग पॉब्लिश किया गया, Square Unix के दुबारा, Romrider गेम है, टूटली open world game है, यहाँ पर आपको missions को complete करना रहता है, मतलब यहाँ पर आपको पुरा wild life का पूरा experience देखने को मिलता है, mission story line mission यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको missions को complete करना रहता है, यहाँ पर स single player भी है, and multi player भी है, and game अल्मूस्स सभी platform के लिए उपलबद है, playstation 3, xbox, playstation 4, and आपके PC के लिए, and सबसे शी बात यह दो, graphic quality है, वो कता ही OP graphic quality है, यहाँ पर मिल कर देना चाहता हूँ, इस game की बात करें, दोस्तों, minimum आपके वाइस 3GB का RAM होना चाहिए, प्रोसेसर की बात कर तो इस game को भी अगर आपको install करना है, अपने PCI laptop पर, तो कूट फान के मेरे website पर जाओ, और अपने game को install कर लो, so well guys, बढ़ते हैं, हमारे 8 game के उपर, जो हमारे 8 नुमर वाल गेम है, उसका नाम है, Batman Arkham Origin, and दोस्तो, Batman Arkham Origin, एक action adventure video game है, जो की साथी साथ आपको इसमें, OpenDwell का आपको एक्टूबर 25, 2013 को, साथी साथ, गेम मोड की बात करते हैं, आपको single player, साथी साथ, multiplayer भी मिल जाता है, and almost इस सभी platform के लिए आपके उपलब दे, आप इसे PlayStation 3 में, Xbox में खेल सकते हैं, साथी साथ, अपने PC में खेल सकते हैं, गेम में आपको क्या, हमारे जो मेन करेक्ट पर वो Batman खुद रहता है, मेन विलन रहता है, उसका नाम Black Marks रहता है, जो कि Gotham City में तभाही माचाने लग जाता है, उसे रोकता है, साथी साथ, यहां पर missions complete करना रहता है, and after mission, आप City में इधर विधर मटरा सकते हैं, और Open World का experience ले सकते हो, सभाल कि सिस्टम तो यहां पर रिकमेंडिट सिस्टम रिक्वार्मेंट है, वो यहां पर में रिवील कर देना चाहता है, और RAM की बात करें, तो minimum 4GB होना चाहिए, प्रोसेसर की बात करें, इंटल को तो यूचल जाएगा, ग्राफिक कार्स की बात करें, तो 512 में नीड है, and space की बात करें, त दोसका नाम है, Assassin's Creed 4 Black Flag, and दोस्तो, Assassin's Creed 4 Black Flag भी आपका एक action adventure वीडियो गेम है, जिसे develop and publish किया गया, Ubisoft के द्वारा, and साथी साथ इस गेम को रिलीस किया गया, तो 29th October 2013, and almost यह सभी प्लाटपर्म के लिए फ्लवद है, आप इसे PlayStation 3, Xbox, and आपके PC के लिए भी खेल सकते हो, साथ साथ इस गेम के बारे में थोड़ा मैं explain कर देना चाहता हूँ, दोस्तो, एक स्टोरी लाइन मिशन गेम मिलता है, यहां पर आपको मिशन कंप्लीट करना रहते है, साथी साथ यहां का जो मैप है, वो टोटली open world है, आप मैप को पूरा explore कर सकते हो, साथी साथ यहां पर आप पर आप दोस्तो, वो पूरा open world based है, इसका जो graphics है, गेम का वो काफी OP है, इस game के system requirement है, वो यहां पर मैं reveal कर देना चाहता हूँ, वो इस game के minimum system requirement है, वो यहां पर मैं reveal कर देना चाहता हूँ, रैम की बात करें, तो minimum 4GB होना चाहिए, ग्राफिक कार्स की बात करें, तो minimum 512 minutes है और दस तो processor की बात करें, तो Intel का i3 का processor आपके PCI laptop पे होना चाहिए, space की बात करें, तो 30GB का space खाले रखना इस game को खेलने के लिए, तो इस game को भी अगर आपको install करना है, तो भाई, कूद फान के जल्दी से मेरे website पे जाओ, और इस game install कर लो, तो बढ़ते हैं हमारे आखरी game के उपर जो हमारा नमबर 10th game है, तो वेल गई, जो हमारा 10th game है, उसका नाम है Need for Speed Rivals, एक आपका racing game है, जिसे developed किया गया है, गोस्ट game के दवारा, एंड इसे publish किया गया, electronic arts के दवारा, बिसिकली इस game को release किया गया था, तब 15th November 2013 को, बिसिकली यह आपके सभी platform के लिए अप आपको totally racing करना रहता है, यहाँ पर आपको missions complete करना रहता है, जैसी इस game को मैं बता दू, इस game को जो map है, वो totally आपको open world का view देता है, ठिलाने के लिए, आपकी PCI laptop पे कितना system requirement होना चाहिए, ओ यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ, RAM की बात करे, तो minimum 4GB होना चाहिए, graphic cards क बात करे, तो minimum 512 भी need है, and दस तो processor की बात करे, तो Intel code to do में game अराम से चाल जाएगा, space की बात करे, तो minimum 10GB के आसपास space खाली होना चाहिए, आपकी PCI laptop है, तो अगर इस game को भी आगर आपको खेलना है, या install करना है, तो भाई, कूत फान के मेरे website पर जाओ, and इस game को install कर लो, तो वेल गाईज, बस यही कुछ 10 game थे, आपके 4GB RAM वाले PC के लिए, प्लीज कमेंट करना कि इन top 10 game में से आपका फेवरेट कौन सा है, आप कौन सा game अभी डाउनलोड करने वाले हो, तो आज की वीडियो बस इतना ही था, I hope दूस्तों कि ये वीडियो पसना है, वीडियो प अपना ख्याल रखना और परिवारा ख्याल रखना, साथी साथ अपनी गल्फरिंड़ा ख्याल रखना, तब तक लिए, जै हिन, जै भालत!